Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, ICRA limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। प्लस यहाँ पे कंपनी की ओर से अगर देखिएगा तो नाइन्टी रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक स्पेशल डिविडेंड और forty rupees per equity share का एक नॉर्मल डिविडेंड कंपनी यहाँ पे रिकमेंड किया। टोटल डिविडेंड इस बार जो कंपनी दे रही है one hundred thirty rupees per equity share का कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड जो है सो रिकमेंड किया है, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स में। लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम में 124.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 117 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 104 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 74 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69.8 करोड़ और मार्च 22 क्वार्टर में 57 करोड़ का यहाँ पे एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 50.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर forty point forty seven point eight crore था और मार्च 22 क्वार्टर में 46.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें 38.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 39.2 करोड़ और मार्च 22 क्वार्टर में 33.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में थोड़ी सी गिरावट है क्योंकि कंपनी का टैक्स बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 12 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में 8.6 करोड़ का टैक्स पे करना पड़ा था। और इस बार टैक्स थोड़ा सा ज़्यादा पे करने के कारण कंपनी का जो प्रॉफिट है थोड़ा सा 50 लाख के आसपास की फॉल देखने को मिला है। वहीं अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट जो है बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। ईपीएस कंपनी का इस बार अगर देखा जाए तो कंपनी का जो ईपीएस है 39.89 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट है यहाँ पे बहुत ही शानदार है। बस यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में थोड़ी सी गिरावट आई है टैक्सेस ज़्यादा पे करने के कारण, अदरवाइज कंपनी का रिजल्ट बहुत ही शानदार। अगर हम लोग इसके स्टैंड ऑन रिजल्ट्स को कवर करें उससे पहले सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करते हैं। कंपनी यहाँ पे rating, research and other services, consulting services, knowledge services, market services, इन सभी से कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि लैक्स में नंबर्स है। इनकम 75.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 60 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 44.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 43 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 33.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया। इसके बाद यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकल के आया है कंपनी का 24 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 23 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 18.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year की प्रॉफिट्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुई है। ईपीएस 25.11 रुपीज़ का quarter on quarter year on year बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। तो ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग निकल के आया है। बस यहाँ पे कंसोलिडेटेड में क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में गिरावट आई है, अदरवाइज कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है। तो अब हम लोग वीडियो कहीं प्रेजेंट करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.